नमस्कार, सभी सेविका बहन का स्वागत है poshan tracker App की एक नई अपडेट में। बहनों, poshan tracker App में एक न्यू अपडेट आई हुई है 19.5। अगर आपने उस अपडेट को नहीं किया है तो प्ले स्टोर में जाइए और 19.5 का जो ये लेटेस्ट अपडेट है इसको आप लोग अपडेट कर लीजिए। आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि जो ये 19.5 का अपडेट आया है, जिस अपडेट में thr से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण ऑप्शन को ऐड किया गया है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि जो thr हम लोग लाभार्थियों को देते हैं वो हर महीने देते हैं, लेकिन ये जो अपडेट आया है, इस अपडेट के आने के बाद अगर आपने किसी भी लाभार्थी को सितंबर महीने में उसका जो thr की एंट्री है अगर छोड़ दिया है, या फिर जो बच्चे हैं जो आंगनबाड़ी केंद्र में आते हैं उनका SCM अगर आपने सितंबर महीने में छोड़ दिया है, तो आप लोगों के पास 17 अक्टूबर तक एक समय दिया जा रहा है, एक मौका दिया जा रहा है कि 17 अक्टूबर तक उन सभी लाभार्थियों का जो thr का ऑप्शन है उसको आप लोगों को भर लेना है। तो इसी के बारे में ये अपडेट है। चलिए जानते हैं किस प्रकार से उस ऑप्शन को यूज़ करना है, इसके बारे में जानेंगे, और उस ऑप्शन को कैसे यूज़ करना है, क्या गलती नहीं करनी है, इसके बारे में भी हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है आप सभी के लिए, शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देख लीजिएगा। यदि वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। देखिए, हमने यहाँ पे 19.5 का जो लेटेस्ट अपडेट है उसको अपडेट कर लिया है। अपडेट करने के बाद यहाँ पे आपको होम पेज पे एक ऑप्शन नया देखने को मिल जाएगा, जिसमें लिखा गया है सितंबर 2023 thr या SCM data. ये 19.5 के अपडेट करने के बाद आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो लाभार्थियों की सूची है वो खुल के आ चुकी है। यहाँ पे अब आपको ये देखना है कि हमने जो लाभार्थी है उनको सितंबर महीने में thr का जो एंट्री है वो किया है या नहीं किया है, इसको भी आप लोग चेक कर पाएंगे। ठीक है, और मान लीजिए यहाँ पे जो 3 से 6 वर्ष के बच्चे हैं उनको अगर SCM भी नहीं दिए होंगे तो उसको भी आप लोग चेक कर पाएंगे और उसका एंट्री आप लोग 17 अक्टूबर से पहले कर लेंगे। ठीक है, चलिए हम यहाँ पे एक 6 माह से 3 वर्ष के जो बच्चे हैं उसको एग्जाम्पल के लिए आपको समझाते हैं किस प्रकार से आपको एंट्री करनी है। यहाँ पे देख सकते हैं 6 महीने से 3 महीने लिखा गया है, चूँकि यहाँ पे 3 वर्ष होना चाहिए, इसमें थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, इससे आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, हम इस ऑप्शन को ओपन करते हैं, 6 माह से 3 वर्ष के बच्चों वाली कैटेगरी। इसको जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको एक नया पेज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं कि अब हम कैसे पता करेंगे कि किस लाभार्थी को हमने thr दिया है या नहीं दिया है, उसकी भी एंट्री आप लोग यहाँ पे चेक कर पाएंगे। जैसे कि यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, लिखा गया है आकृति कुमारी शर्मा।
और यहाँ पे thr कितने दिनों के लिए इसको दिया गया है, 0 दिन के लिए, यानी कि इस लाभार्थी का जो पिछले महीने का सितंबर महीने का thr है वो नहीं दिया गया है, तो यहाँ पे भी 0 दिखा रहा है। ठीक है, जिसमें जिसमें आपको यहाँ पे 0 दिखाएगा तो आप समझ जाइएगा कि सितंबर महीने में उस लाभार्थी को thr नहीं दिया गया है। तो उसी लाभार्थी को आपको सिलेक्ट करना है, जिस लाभार्थी को आपने सितंबर महीने में thr नहीं दिया है उसको सिलेक्ट करके आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। सिंपल सी काम है, बट आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि आपको ये इस पेज पे आने के बाद अगर किसी एक लाभार्थी का जो thr की एंट्री है अगर सबमिट कर देते हैं एक ही लाभार्थी पे क्लिक करके, फिर आप दोबारा यहाँ पे इस पेज पे नहीं आ सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं नोट में लिखा गया है, this form can only be used once so please double check your entries before submitting them. यानी कि आपका जो एंट्री है वो एक ही बार होगा। जितने भी लाभार्थी हैं आपको चेक कर लेना है कि कितने लाभार्थी को हमें thr यहाँ पे देना है, सभी को चेक करके एक ही बार में आपको उनका एंट्री कर देना है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे जिसके सामने 25 दिन लिखा गया है उस लाभार्थी को हम पिछले महीने thr की एंट्री कर चुके हैं। जिसके सामने यहाँ पे 0 लिखा गया है उस लाभार्थी को हमने पिछले महीने thr की एंट्री नहीं की है। तो इन्हीं सब लाभार्थियों को हमें इस अपडेट के साथ 17 अक्टूबर के पहले एंट्री कर लेनी है। अब कैसे करना है, जैसे कि यहाँ पे जो 0 लिखा गया है यहाँ पे हम 25 डेज डालेंगे और यहाँ पे 25 डेज आ जाएगा। फिर नीचे आएंगे और यहाँ पे जिसके सामने 0 लिखा गया है उसके आगे यहाँ पे 25 डेज लिखेंगे, लिख के और यहाँ पे सबमिट का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर आप लोगों को क्लिक करके सबमिट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे चेक करेंगे कि हम कितने बच्चों को SCM दिए हैं। ठीक है, SCM भरने का भी ऑप्शन 17 तारीख तक ही है। 3 से 6 वर्ष के बच्चों की कैटेगरी ओपन करेंगे और यहाँ पे देखेंगे कि हमने बच्चों को कितने दिन के लिए SCM दिया है। तो यहाँ पे 3 दिन के लिए दिया गया है, कहीं पे 14 दिन है, कहीं पे 2 दिन है, कहीं पे 0 दिन है। तो इसी प्रकार से आपको देख लेना है और जितने दिनों के लिए यहाँ पे बच्चों को SCM देना है वो सिलेक्ट करना है और यहाँ पे सबमिट कर देना है। चूँकि ये अपडेट आप लोगों को 17 अक्टूबर से पहले ही कर देना है। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। ये अपडेट आप लोगों को कैसी लगी, आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।